आख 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 कॉम्प्लेंट तेने वाले इंजिनियर ये कैसे हो गया मेरे भाए अक्सिडन्ट हो गया एक्सिडेंट नाम क्या है? स्टेल लगवाने वाले मंत्री का लाँ श्यामला मेरे साथ चलेगा या फॉलो करेगा? फॉलो करोगा फॉलो मेरे आदमी काम शुरू कर देंगे वहाँ कोई कुछ नहीं बना सकता सोशल सर्विस तुम औरतों को 33% तारक्षन देकर अपने ही पैरों पर कुलहड़ी मार ली औरतें केवल चूलहा फूकने और बच्चों को पैदा करने के लिए होती है मैं नहीं जूँगी हो नहीं सकता फ्यामला मैं पांच मिनिट का वक्त देता हूँ मुझे इन उसी चाहिए मैं आपकी धंकियों से डरकर आपका काम नहीं करूंगी तुझ में जितनी ताकत है वो लगा लेगे दो मिनिट में तेरी कुर्सी गई फिर घर पर बैट कर फैमिली के साथ सास बहुत देखना एक नंबर टाइम पास मैं तो अपना अब वो पदवी मुख्यमंत्री सोयम अपने हाथों में रखेंगे यह सूचना हमें मुख्यमंत्री कालियाले से मिली है आगे की समाचारों के लिए हमारे साथ बने रही कंप्लेंट देने वाला एंजीनियर नहीं रहा पर्मिशन रोकने वाली मिनिस्टर भी गई तेरा सस्पेंशन ओडर आ इतने सानों के पुलिटिकल करियर में किसी ने मुझे पुलिस टेशन बुलाने की हिम्मत नहीं की और ना यह किसी पुलिस वाले की मेरी चौकट तकानी की जुरत थी और तू मुझे पुलिस टेशन बुला रहा था आई हेट पुलिस ए डिजीपी ठीक है हैदराबाद का बादशाह यहां मेरी हुकुमत को रोकने की इम्मत किसी में नहीं तुम्हारी ये जीत पॉमानिट नहीं है आज तुम्हारा दिन है कल हमारा होगा गुड़ पॉजिटिव एटिटीटी तुम्हारी यादा पसंद आहीं तुम्हारे डिपार्टमेंट में तुम्हारे जैसे जावास पुलिस वालों में कितनी मरतानगी है यह मैं भी देखना चाहता हूँ तुम्हें से एक तो होगा जो मेरी बराबरी का होगा बात करो करता हो ना भाई मिनिस्टर जी अरे आप बोलने के लिए बचा क्या है तुम तो वहां अराम से एसी में बैठे हो और मैं यहां जंगल में फशाओं इनकी मांग जल्दी से पूरी करो और मुझे यहां से ले जाओ इन्फॉर्मेशन मिले पुलिस हो ले आगे तुमीने पुलिस को बुलाता है तो पोजिशन ले लो उस तरह जाओ सर अंदर कोई भी नहीं है ए पुलिस बाहर आजाओ वटला इसे खतम कर देंगे अपे तुम लोग यहां मुझे बचाने आया हो या बच्चों की तरह आज पे छोली खेलने आया हो हुआ है हाई माई डियर किद्नैपर्स क्यासे हैं आप लोग जनाब जेपी साहब एसीपी कल्यान से ना जेपी जी आप घबरा क्यों रहें घबराओं नहीं तो क्या करूं भागलों की तरह अकेले आयों ताकि मेरा यहां तिम सथकार देख सको गन कहा है से जाते हैं एक यहां झाउ in तुम एफ यहां डियर है यहां यहीं खने रहे वाटा गोल ही मुझे लग जाईगे आए जेपी जी पिशन कंप्लीट हो गया है अब आराम से यहां बैठ जाएए अरे बाप ने तुम्हें अकेलब देखकर डर गया था लेकिन तुम्हें सबकी बैंड बजा थी यही जान पचा कर तुम्हें कवाल कर दिया मैंने आपकी उमीद से अच्छा काम किया है अब मेरा भी एक काम करना होगा जैसा काम आई पीएस पास करने के लिए बहुत तिकडम चलाईये मैं मेरा एक अजिंट प्रमोशन करवाकर हाइद्रबाद पोस्टिंग करवाई हैं यहां पर खोलिया चल रही हो और तुम्हें बाहर निकालो नहीं होगा नहीं होगा तुम मझे यहां से जिन्दा ले जाने आयो या मेरी डेट बॉड़ी को कंडा देने आयो सौरी सर आपको जान चाहिए और मुझे मेरा प्रमोशन चाहिए चलिए पहले फोन लगाई तुम पुलिस वाले हो या पोजिशन वाले हो ना बिटा मैंने बोल दिया है अब चलें वो क्या है फोन की बात तो पर मुझे वरोसा नहीं है ट्रांसफर की फैक्स कॉपी MMS से इस पोन पर भेजने के लिए करिए फिर आपको बचा लो तेरी हरकतों को देखकर लगता है नकसलियों से बड़ा दुश्मन तो तू है उनसे ब इसलिए तो ट्रांसफर लिया है सर किसी की लाइफ से खिलवाड करना है मां क्या होगा आमी वालों को भी इंफ़ाब है उन्हें हॉस्पिटल ले जाना होगा पापा चलिए ने पापा सर सिचुएशन बहुत ही सीरियस है हमें अभी पहुंचना होगा गुरनाच जी मेरी व हुआ है यह सुनो अंकल आपका डीजी भी कहा है वो देखे आ रहे है यह महाशा कोन है यहां ड्यूटी जॉइन करने आए है सर सीनियर ओफिसर को देखते तुम्हें सेलूट करना चाहिए क्या तुम्हें यह भी नहीं पता उसा मत हो यह अंकल वो फॉर्मालिटी भी पूरी कर दूंगा पहले ड्यूटी तो जॉइन कर लूँ दिस इस यूर जॉइनिंग ओर्टर कौन सा जोन मिला है अरे वेस जोन है जुबली एस्टेट बंजारा हिल्स मादवपूर बहुत पॉशे एरिया है मेरी कमाई अच्छी होगी किस कमाई की बात कर रहे हो मेरा नाम इमानदारी से नाम कमाया जाता है सर से सिनसेरिटी से काम करना हूँ करूंगा सर एसा काम करके दिखाऊंगा कि भगवान खुद आकर मेरी पीट थमता पाएंगे कहेन सर, जितनी सिनसियरिटी से काम करूंगा क्राईम उतना यह कम होगा ना और दो भगवान भी खुश हांगे हूं गुद्बाइ सर्ट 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 वट यू थिंक आम पुलिटिशन और पुलीस पॉलीस गो फॉर मालाइ मुझ से पहले जो असीपी यहाँ आए वो कैसे थे मैं नहीं जानता लेकिन मेरे साथ कैसे पेश आना है, ड्यूटि कैसे करनी है और पुलीस वाले कैसे होते हैं यह मैं तुम्हें बताऊंगा Am I clear? Yes, Sir Say it loud Yes, Sir Let's take the pledge Sir, Sir यह इश्वर आज के दिन से हम अपनी सोच और फर्स को अपने लिए अपने बच्चों के लिए आने वाली पीडियों की भलाई के लिए इलाके के हर धन्दे वाले को अपनी मुट्टी में रखकर उससे हक से अपना हिस्सा मांगेंगे Petrolling, Criminal Chasing यह सब रिस्क उठाए बिना financially set हो जाएंगे Petrolling, Criminal Chasing यह सब रिस्क उठाए बिना financially set हो जाएंगे हम अपना धर्म और कर्म निभाने के लिए ज्यादा नहीं उचलेंगे अरे इतने एमोचनल क्यों होगे तुम सिंसियर रहना चाहते हो क्या नहीं नहीं बिल्पल नहीं बिल्कुल नहीं आप जैसे ऑफिसल मेंटे का है सेर यहां पर जितने भी सीप डीशीप आते हैं सब अपने पीचे में बनते हैं हमारे राच्च में हम जैसे सी आई ऐसा है भूच था कोने से आपके हमें जिनेक का एक रास्ता दिखा दिए असर अपना सपना पराया माल अपना अपना सब्सक्रों पगलो रुलाओगे क्या ऐसा स्वागत लाइफ में कभी नहीं हुआ था तो सुनो मेरे प्यारे गुंडो इस शहर के हर पाश एरिया में आज से मैं तुम्हें protection दूँगा comfortably crime करना लेकिन उसमें से 20% मेरे पुलीस भाईयों को देना और इसके अलावा टेकनोलोजी इस्तमाल करो कितने भोले हो तुम कोई फेस्बुक पर बताता है कि मैं चन्ने जा रहा और वो चन्नाई के लिए उड़ जाएगा उसके जाते ही घर साफ कर दो कोई अपने मोबाईल से ज्वेलर्स को ट्वीट भीजो कि उसका शोरूंग कम बंद होता है फिर वहां हाथ मारो ग्रेट तरक् क्री सूर्य कल्याव प्रामा बनकर यार तो अब हो अब हो मैडम सुनो मैडम होई पहरी हो क्या तब से आवास जनाओ सुनाए नहीं दिया सुर्य आपका नाम श्रीवणी नाइस ने भूलू क्या कल्याण बाई पांडे जी कुछ सोशल वरकस हमरे रेवोल्यूशन को शटका देने की कोशिश कर रहे हैं कहां है वो हेलो हम सच्छा स्वाराज लाना चाहते हैं इसके बावजूद आप लोग खामोश क्यू बैठे ह हैं यह जो अन्याय हो रहा है उसके खिलाफ यह पूसधारी जंगू ना मूसधारी मंगू हर हाल में व्लोग करेंगे आप इसी तरह से सटल्मेंट करते जाओगे तो हमें सड़क पे आके भीख मांगनी पड़ेगी एसी पी को हटाओ रियल स्टेट को बचाओ एसी पी को हटाओ आपको किसी से भी डरने की ज़रूत नहीं है उस एसी पी को हम हर हाल में हटाके रहेंगे बाग मिलका बाग प्रतिबोधिताम भगवता नाराइडी निस्वयम आप ये गीता का पार्ट क्यों पढ़ा रहें सार तुम ज़रा अपनी प्यारी वान को 360 डिगरी घूम कर तो देंगे यह क्या कॉंसेप्ट है सर वन नॉट एट किसका नंबर है एमर्चंसी में एम्बुलेंस का नंबर है किसी भी हालात पर टाइम पर पहुंस के मरेजों की जान बचाता है और उसका बिलकुल ऑपोसिट है कुछ करने वाला मैं कौन होता हूं यह सब तो इश्वर के लिए काम जालिम का और नाम इश्वर का तुम्हारी हालाद भी फटीचर जैसी हो गई उससे भी बुरी हमारे जैसे टोपी बाज इस शेहर में और भी बहुत लोग है सार अरे यार उसे तो हटानाई होगा यह कांड़ के पेचारी आड़तों पर लड़कों का जुल्म छी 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 लड़कियों की मांग है कि शराप को जल्द से जल्द बंद कर दिया जाए एक वाटा ब्रैंडी देना ब्रैंडी और विस्की देना जिन ब्यर और वोटका यह लिगे मैंनों थांक्यू भाईया सोडा नहीं लोगी जरूरत नहीं यह पकड़ो और अब बोलो गन लेकर किसने किसको दोड़ाया था बोलो बताता हूं दीदी अचानक इसका एक्सप्रेशन ऐसा बदल क्यों गया है हमनों न्यूस पर ध्यान देते हैं ना तुम बोलो बोलो इस गोरे चिट्टे चोकरे पर जान बूच कर अचार कर रही है और जूटे इल्जाम में फसाने की कोशिश कर रही है एक लेडी टीवी पाइव रिपोर्टर और उसका साथ दे रहा है कैमरामेन रगु तो इस पीने वाले को इंग्लीज पिला दी यह लो और फिर रोमेंटिक तरीके से पूछती हो देगा ना क्या हो था इसे हमारे पीछे ऐसे बाग रहा है जैसे ओलम्पिक में गूल्ड मेंदल इस चैतान से अब आपने कौन बचा हो गया पांडी जी आप हमारे लिए भगवान है हमारे बच्चे मुनिसिपल स्कूल से कॉर्परेट स्कूल में शिफ्ट हो गया है बढ़ी आरिया है एडवांस भी देदिया है सर वेरी गुड मा बहुत खुश है पिता जी ठीक हो गए चोटा पढ़ाई कर रहा है बहन की म में मंदब सचा हुआ है और खूबसूरत लड़की स्लो मोशन में भागते वे आपकी तरफ बढ़ रही है आपके वाचा सच होगा है पांडी जी पांडी आपको पसंद तो नहीं आगई पांडी पहुत आपको पसंद तो नहीं आगई पांडी मेरे सपनों कि राणी अरे तो फिर काम पती है सर अच्छा है मेरी हमसफर यही होनी चाहिए मुश्किले सर वो प्रेस वाली है आप पुलिस वाले ब्रेस कॉन्फरेंस बलाओ अच्छा सब लोग आ गए है ना हाँ आ गया सर टीवी नाइन यू टीवी एंटीवी मेरा चैनल कहा है यह यह फैन अचानक बंद कैसे हो गया आप दूबे जी मैं भी आपका बैन हुसर यह बताईए यह प्रेस नहीं क्यों बुलाई गई है यह बताईए ना सर अरे बताईए नहीं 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 पीछे जाओ और और ओर तों को आ गया यह जैसे बस में होता है वही कॉनसेट है आपने प्रेस कॉंफरेंस क्यों बुलाया है आपका हाथ बटाने के लिए यह बेचरी सर्विस करती रहेगी अच्छा सेर बस्टनल मिटिंग नहीं प्रेस मिटिंग है हमारी इजद नहीं है हमारे माइक की इजद नहीं है मैं फार्दू बला लिया आपके लिए ताजा ख़बर कली 36 गड़ के हमारे पुलीस कॉंस्टिबल परवेश रिपोर्टर रीटा से लाव मैरेज कर बैठें इसे न्यूज कहते हो लगता है टाइम पास कर रहे हो पांडी जी का उदेश है कि 36 गड़ की घटना से इंस्पार होकर वो एक लेडी जर्नलिस से शाधी करना चाहते हैं प्रेस और पुलिस कितना क्रेजी कॉंबिनेशन रहेगा आप मैसे जो भी लेडी इंट्रेस्टेड ह वो सर के दर्वाजे पर दस्तग्य देए वो सोचेंगे नॉट इंट्रिस्टेड जाकर 36 गड़ में ट्राय करो कितनी रूड है ये लड़की कैसी बाते कर रहे हैं पहले मीटिंग में तक्रार होती है पांडे जी दूसरे मीटिंग औरेंज कीजिए अचा हाँ हैना मिसिस प और सिरू बेजी बोगार है या सदंघ मेंगे तरुकिल करेंगे कितना सब्सक्राइब अब तो भूगने लग Cordial किजिए ना मीटिंग कैसे स्टार करूँगा जिसके लिए मीटिंग लखी और यह इंक साथ नहीं आ या g Prabh यहां क्या कर रहे हो डी जी पर से शिकायत करने आयों क्या अरे घबरा काही रहे हो बोलो इंके खिलाफ कंप्लेण ढी करने आये हैं हमारे साथ चल मैं तुझे बताता हूं गारी मसाज और पैसे तो फिर मैं पहले जाओंगा दूबारा नहीं करवाएंगा तू बामुलाजा होशी यार, ACP आ गए है माईसुर के महाराज आ रहा है क्या, बलाओ उसे कितना लेट करते हो, क्या बताऊं सर बार पुलीस के ड्यूटी, घर में अलग ड्यूटी, दोनों सेट्ल करके आ रहा हूं देखा देखा, हमारे सामने सेटलमेंड की बात कर रहा है सेट्टी का मतलब कुछ और था सर, प्यास के भाव सेट्ल करके आ रहा हूं मंडी में सबजियों के भाव कितने बढ़ गये हैं टमाटर का क्या भाव चल रहा है महाशार विल यू प्लीज सिट डाउन? शौ सर बताईए आप लोग की कंप्लेंट्स क्या है अब आपको क्या बताएं सर विल स्टेट के धंदे में जोरों के साथ पार्टनर्श है डिपार्टमेंट के जगी कोई परवा नहीं हम कोई केस बनाता है ये वहाँ जगर सेटिलमेंट करता है सर ऐसा ओफिसर डिपार्टमेंट में नहीं चाहिए इससे सस्पेंट कीजिए आईपीएस को सस्पेंट करना इतना इजी है क्या? सेंट्रल बोर्ड की कमिटी आएगी एंक्वाइरी होगी समूद गवाद देखे जाएंगे क्या मेरे खिलाफ किसी ने रिटन कम्प्लेंट दी है सर? कैसे देंगे सर? गीता का श्लोक सुना कर लोगों को वैकुन पहुचाता है कहां से आता है, कहां ले जाता है कोई कुछ भी नहीं जानता चलो ठीक है, इतने सारे जोनल ओफिसर्स है क्या किसी ने मेरे खिलाफ गवाई दी? DCP राउ से ही पूछ लीजे मेरे खिलाफ कुछ कहिए ला सर आप तो बहुत अच्छे हैं सर यह अच्छा है, बोरा तुम कहें जानते हैं? कुछ दिनों में तुम भी जान जाओगे चाहे तो ACP विबेग जी से पूछ लीजे हाँ हो सर जी अरे, थोड़ी से मेरी बुराई कीजे न इनकी बुराई करोगे क्यों मुस्कुरा रहे हो? बुराई छोड़ो, मैं तुमारे लिए कुछ मिठाईयां लाया हो, खाले हो खालूंगा, खालूंगा अब तो आप दोनों समझे गया होंगे रूल्स रेगुलेशन स्वालो करूँ तो भी मुझ पर आरोप लग रहे हैं तो क्या ये बेबुनियाद आरोप हैं? जी हाँ सर, मेरे काम पर आरोप लगे हैं ये मीटिंग इसलिए तो इस देव तो सोरोब इंसान के आने के बाद ही हमारी इसिनने के में बढ़ला हुआ है अरे दूबे जी पॉइंटे जी प्लीज प्लीज दुबारा एसी टाइम वेस करने वाली मीटिंग मत रखे डीजीपी सर का टाइम बहुत कीमती है आप जानते हैं ये कौन है शेर का दूसरा रूप, क्रिमूर्थी का अवदार धर्म और कर्म का प्रती रूप है ये इनके जैसा आज तक कोई पैदा नहीं हुआ सच है तो मैं चलू सर मुझे लगता है ये महाशे इस शहर में कुछ अलग ही रादे के साथ हाए है जीके, गुड मॉर्निंग, कैसे हो मिनिस्टर, अरे क्या करे हो, जरा रुक जाओ, इस प्लेट में जीके साब ने नाश्ता किया है ना, जी आँ साब इनका जूटा क्यों खा रहे हो, चाहो तो एक प्लेट और मंगा लो जुरो राजा, ना ही इनके घर में नाश्ते की कमी है और ना ही मेरे पॉकेट में पैसों की मैं या जूठन खाके ये साबित कर रहा हूं कि आज मैं जो कुछ भी हूँ वो जीके साब के बदालती हो, मालीक वो लाइन पर है, वो हमारी बात नहीं मान रहा है, वो ही तो मैं भी कह रहा हूँ, वहाँ जब मेरा कुछ नहीं चल पाया, तो आपका कैसे चल पाएगा? क्य इस रास्ते में क्या गुंडगर्दी चल रही है, योनी फार्म की भिस्टती करता है, रोज, तुने पुलिस वाले को मारा, राजा, तुम इसे खुश होकर शाबाशी का सर्टिफिकेट क्यो दे रहे हो, बीजीप के पास कंप्लेंट गई है, मेरे कैने पर मामला सौरी पे नहीं पढ़ सकता है, तुम जड़ा कहो ना, इसे सौरी बोल दे, तुम क्या पागल वगल हो गया हो, कभी-कभी पागलों की बात मान लेनी चाहिए, राज्जा, सेंटरल में मैंने अपनी पहचान लगा कि तुझे होम मिनिस्टर बनवाए, और तुम मेरा साथ देने के सबरब करना चाहिए, और तुम उसे कॉंप्लिकेट कर रहे हो, यही भरस देने कुटुम पार, फोन, फोन ना हो जल दी, मैं अपनी करूँगा, सारी डिल तुम ही करोगे क्या, सारा काम तुम ही निप्टाओगे क्या, मुझे क्या घास काटिंग लिए रखा है, मुझे भड़करें की जरूत क्या है, मैं नहीं हूँ क्या, वो अपना दिवाग तरफ छिटना रख, मैं अभी उस डीजीपी की तो, बोलिये सर, कल रात को दो पुलिस वालो ने, मेरे भांजे के रास्ता रोका, और उसे बहुत परिशान किया, उन दोनों अफिसर्स को, दो हफते के लिए तुरंच सस्पंट किया जाए, दरसल आप, सस्पंट करो, मैं इस बारे में कुछ भी नहीं सुनना जाता हूँ, बीजीपी, मेरा सपना है कि मेरा छोटा भाई एक तिन मिनिस्टर बने, उसके बीच में कोई भी आएगा, मैं परताष्ट नहीं करूँगा, बेटर करते करते ठक जाता तब भी छोड़ता नहीं, नेचर इंस्टिंक्ट, ये तो एक प्रकृती का नियम है, जिसका जैसा स्वभाओ, आई हेट पुलिस, क्या करें दूबेजी, तुरंट किसी पार्टी पर रेड मार कर उसकी कमाई का थोड़ा सा हिसा अपने जब में डाल लिया जाए, सर, शुप करो या, कमाने के अलावा कुछ नहीं सूचता, आज मौसर कितना रूमांटिक है, मुझे अपनी डालिंग से मिलना है, इस वक्त जब से आपने हमारा बैंड बजाया है, हमारे तो सुर्ताल ही बिगड़ गए हैं, अब डखैती के इल्जाम लगा के कहा फसा रहे हो सन, दूबे, इनका इलाज करो या, इनका इलाज करने के लिए ये दवा खाने में आये है, सेंट्रल जेल भेज देते हैं, ए सुना, धु अब यहां को चोरी हुए के साइब, यहां सवाल कुछने का हक सिर्फ मैडम को है, आये मैडम, यह लोग कब से सुधर गए वे, और क्या सर, इन्हें एक घंटे पहले एट नॉट वन में खर्चा मिल चुका है, लगता है आज बड़ा धमाल होने वाला है, चोरों का चेरा क् अब यहां को चुक्त बोलो ने कैमरा है, अटीम में क्या हुआ है, बताओ, क्या बात है दूबे जी मैडम गुस्सा तो हो गाई, अच्छा, गुस्सा क्यों हो रही हूं तुम नहीं जानते, जितना चाहे ट्राइ कर लो, नहीं पटने वाली हूं मैं, यह क्या कह रही है, थ आत में डाका नहीं पड़ा, क्या सुनाए कहीं पर जूलरी शॉप लूड़ गया, वही हुआ होगा, मुझे मोटा भीम पेशक है, फ्लैट नमबर फोर, हाउस नमबर वन जिरो पोर, त्रिचुर्णागर हैदराबाद, इसकी बेहन और जीजा इसके साथ रहते हैं, इसकी बिजनसमन ने अपने आपको पुलिस वाला बता कर उसे शादी कर ली, आपको इस लड़की को पटाना है तो सबसे पहले आपको इसकी दीजी को पटाना होगा, चीजा ने तो जूट बोलकर शादी की लेकिन आप तो असल के पुलिस वाले हैं सर, आपकी बात तो बनी है, ऐसा ही होगा दूबे जी, माही, डालिंग माही, ये घर पर तो है ना, कौन है आप लोग, आपकी जो बहन है न, मैं उससे प्यार करता हूँ, इतनी हिम्मत, हमारी चुट्टी से प्यार करता हूँ, हाई मैं मर जाओ, आया ये बैठी न, अरे ये क्या, महंगे फर्ष प पुराना टीवी क्यो है, बदल दो, बदल दो, आपका ये गला, इतना सुना क्यो है, ये बंगला पुराना हो गया है, जुबली हिल्स में नहीं आ ले ले, वो हमारे एरिया में नहीं आता, कोई बात नहीं, दामा जी, आप बैठिए तो सही, आपकी क्या सेवा करो, क्या ल के चन में मैं अक्यला ही काम कर रहा हूँ तुम अंदर आओके नहीं तुम्हारी पतनी हूँ नौकराणी डीदी अज खाने में क्या बना दीदी, इसे अंदर आने की इज़ासस आपने दी, ए चलो निकलो यहां से, चुपकर, घर में आए महमानों को कोई इस तरह बहार निकालता है क्या, जाओ उसे थोड़ी बाते कर, यह आपने क्या किया, मैं इसकी शकल कर देखना पसंद नहीं करती हूँ, आपको हो क्या गया ह आपको थोड़ा तो सोचना चाहिए न, ए, हटो, तुम्हारे लिए बहतर है बाहर निकल जाओ, वरना एक पुलिस ऑफिसर एक रिपोर्टर को हैरिस कर रहा है, मैं ऐसी न्यूस बना कर अपनी चानल पर टेलिकास कर दूँगी, कुछ कहो ना दीदी, अभी कह दियूं दाम दीदी, इसे रेस्टरॉंट डिनर के लिए लेकर जाओ, ले जाओ, लेकिन यह आएगी क्या, फामिली के साथ क्यों नहीं आएगी, कुछ औरता होगी, दीदी, सामने इतनी चैर्स खाली है, फिर भी सबको यहीं पे घुसकर बैठना है क्या, सभी लोग नस्दीक तो मजब किर खिरा हो जाता है, है ना दामार जी, तो भी ना दीदी, पुलिस अंकल, आटोग्राफ, वो वला डायलोग बोली है ना दी, पुलिस के नाम से अच्छे अच्छे थर थर काप ने लगते हैं, तो सीधी क्या ख़़िए हो, कापो, मम्मी, मैं यहीं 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 वे बढ़े लोगे आनूंस मस्त विसिट्छ बेस्ट कॉपल आप दी आध और हैंगै हो अहीए मिस्टा माहीं है क्या मोस्त विसिट्छ जेक्टा मैं घुटल की ना Аली चिए unlock, बढ़ेम, वाओ, जुटल थावै एई अरे, माही इतना भाव दोनी के बाद भी नहीं पल्टी मुझे नहीं लगता वो आपसे पटने वाली है थांक्स दूबे जी उस केस का जो IDGP, अगर आफिस में टीवी है तो उसे आउन करो बहुत दिनों से फसा हुआ जीके कमर्शिल कॉम्पलेक्स आखिर कार बनकर तयार हो गया है जिसके कंस्ट्रक्शन को रोकने के लिए बहुत तो नेकोशिश की थी उसकी ओपनिंग आज पुलिस ऑफिसर के हाथों हो गई मिस्टर जीके इस अ वेरी गुड़ हूमन बींग काफी परिशानियों के बाद ये कॉम्पलेक्स बना है हमारा सपोर्ट उनके साथ हमेशा है उस एसीपी ने जो कहा वो तुम्हारे कानों तक जरूर पहुचा होगा वो एसीपी कोई और नहीं तुम्हारा अंच तुम्हारा अपना ही बेटा है तुम बड़ी उल्जन में फंसके हो डीजीपी उसने तो तुम्हारी ही कमर तोड़ दी गुड़ा अप्टरनून डीजीपी साहब स्वीट्स लीजिये सर यह क्यों जीके साहब के मौल उपनी के खुशी में डीजीपी साहब आपके फादर है यह सब जानने के बाद जूमने लगे हैं सर अच्छा हाँ लेकिन जड़ा देखो इन्हें मूह तो लटका हुआ है संभल कर रही है सर आने वाले वक्त में और कई जटके खाने है तो मैं चलू सर सर उसका रिकॉर्ड पता करवाया है मैंने कल्यान सिंग उसका बदला हुआ नाम है और वो उत्तर प्रदेश के किसी अनाताश्र में पढ़ लिकर बढ़ा हुआ है उसकी बच्पन की तस्वीर फैक्स कर रहे है रॉकिट कैसे यह देखो लेखो लगता है तारे तूट रहे हैं ना मा बेटा जी आ रहे हैं ना अरहें म्हायों क्यों बाबी अभी सर नहीं आये क्या है तेह हार के दिन वह डूटी कर रहे है और बढ़र परिवार का भी ध्यान रखता हूँ ऐसा क्या में जो परिवार के खुशी से भी बढ़ा हो सुबह जल्दी रिपोर्ट करना बच्चे के लिए कुछ पटाके तो साथ मिलाते अरे सॉरी बेटा अभी जग कर ले आए नहीं मुझे नहीं चाहिए सुनो तो मा अक्सर मेरे दोस्तों को उनके पिता के साथ देखकर बुरा लगता क्योंकि मेरे नसीब में सिर्फ उनका एक फोटो था उन्हें कभी मेरी कोई फिकर ही नहीं हुई जिंदगी में जो थोड़ी खुशी मिली है वो मुझे मेरी मा की बदौलत मिली है तो यही बेट में खाने के लिए कुछ लाती हूँ मा क्या हो गया मा मा क्या होगा आमी वालों को भी इंफाप पापा ममी की तबीद बहुत खराब है उन्हें हॉस्पिटल ले जाना होगा पापा चलिए ना पापा सर सिचुएशन बहुत ही सीरियस है हमें अभी पहुचना होगा गुर्नाज जी सार मेरी वाइफ को पेन स्टार्ट हो गया उसे अरजेंट हॉस्पिटल ले जाना होगा आप बच्चे के साथ जाए मैं आधे गंडे में पहुच रहा हूँ कॉमान मूव यह जी कंडिशन बहुत क्रिडिकल है ओपरेशन जल्दी नहीं किया तो मा और बच्चे दोनों को खत्रा है आप जल्दी से इसके पिताजी को लियाए उस वक्त मेरा साथ देने के लिए मेरा अपना वहाँ कोई नहीं था मेरी मा की जान बचाने के लिए मेरे पास पैसे भी नहीं थे सॉरी बेटा माँ और बच्चे किसी को नहीं बचाने उस रोज मैं अपनी बीवी की जान बचाने नहीं पहुच पाया मेरे हालात को मेरा बच्चा नहीं समझ सकता था तभी वो मुझसे रूट कर भाग गया एक पुलिस ओफिसर के नाते आप अपनी जगए पर सही है उसका दुख भी अपनी जगए पर सही है अब बड़े होने के नाते आप ही को समझना होगा सा वह आ गयार कैमरा रेटी है ना मार टीवी कैमरा परफेक्ट है तो चलो उसे रेड हेंड पकड़ते हैं हेलो हम आपको कहां कहां ढूंड रहे हो और आप यहां मिले बात क्या है आप भूल गया है हमें याद है इसलिए हिस्सा देने आ है लीजिए ना सेर क्या हुआ आप लेनी रहें इसे क्या हो योगा प्रैक्टिस कर रहा है सब आप इसे छोड़िये यह लीजिए नहीं चाहिए नहीं नहीं आपको लेना होगा वरना मैं कटिक कर दूगा लीजिए ना दूबे जी क्याश लेलो और इसका कामरा पर लो सर्प्ष्ण आपको कैस यह सब क्या है इंस्टिटूट की ओपनिंग है दूबे जी ओपनिंग के लिए आपको पहले बताना चाहिए था ना हम उसले में थोड़ा बीजी दे पढ़ने जी एक मिनिट यहां लओ यह बच्चे कौन है अनात हैं बेटा और मेरी बेटी के तरह हैं हैं वो चाहती है कि यह भी आम बच्चों के तरह जिन्दगी जीए इसलिए इस कॉंपेटेटिव वर्ल्ड में वो उन्हें अपने पैरों पर खड़ा होना सिखा रही है सब्सक्राइब देख रहे हो दूबी जी इस लड़की की सोच हमारी सोच से दो कदम आगे निकली चलो चलो आई जी सहाब काशी से कई अनात बच्चों को ले आये हैं सर इसे बताया अब पूरे डिपार्टमेंट को भी बताते रहना चुपकाट अरे आजकल जब देखो डीजी पी सर मुझे ही ढूंटे फिरते हैं इन्हें अब अपनी ड्यूटी की फिकर नहीं है क्या तुम्हारे पापा तुमसे दो सेकंड बात करने के लिए दो हफ़ते इंतसार करना पड़ता था एक बार मेरी बात सुनतो लो उस दिन हुआ यह था कि देखे काशी सर मैं खुद के दम पर पुलीस बनाओं खुद के दम पर यहाँ आए हो और खुद के दम पर चीके तक पहुंचाओं खुद के दम पर ही आगे बहुत कुछ करूंगा बता दीजयें क्यावा? मा, यह छोटी पर बहुत अच्छा लागीगा ना? तुझे कैसे पता कि छोटी ही पैदा होगी? मैंने मन्नत जो मांगी है. यह क्या जाने, अपनी छोटी बहन को मैंने इन ही हाथों से चिता पर चड़ाया था. बरसो बाद एक और छोटी बहन मिली है. बरसो बाद खुशियां मिली है. अब दोबारा मेरी जिन्दगी में आकर, मेरी खुशियां मचीनियेगा. चेर्स! क्लाइमेट बसते भाई? इस वेदर में अगर एक आइटम मिले, और भी मज़ा आए. आसपास सॉप्ट्वियर कंपनी इस है. इन्फोसेस, इन्फोटेक. रोड पर मिलेंगी. बाँसे ब्यूडिफुल गर्स. ठोड़ो मुझे. चल्वरे साथ, चल्ड़. ठोड़ो, प्लीज, तो. मीडिया और प्रेस इसमें इन्वाल्व है. इस केस को बहुत समल कर हैंडल करना होगा. समय समय पर मुझे अपडेट करते रहे. मुझे का इसने अब बंदर समझ रखा है? जब चाहे तब बुला लिता. मुझे का और कोई काम नहीं है? आजाओ, मिनिस्टर. गुद मॉनिंग जी के. सही समय पर आये हो. इंटर्वियू स्टार्ट करो. आपका भाय पॉलिटिक्स में तरक्की करे गए इस बात का आपको विश्वास है? पूरी तरह विश्वास है. बुड़ों में, विकलांगों में, मुझे तोर पर महिलाओं में. इसके प्रती बड़ी इस्जत है. आप ये कुछ बोलिए न. बिल्कुल सही कहा. इनके छोटे भाई, लेडिस पर बिल्कुल कॉंसेंट्रेट नहीं करते हैं, सिर्फ स्टेट की भला ही सोचते हैं. एक दिन ये जनाब, NG Lake के पास, लेडिस के साथ रंगे हाथों पकड़े गए थे. उसकी मदद करते हुए. यही तो इनके खासियत है, जरुत मंद की मदद करना, तुम लोग जाओ मैं आता हूँ. अब इनकी और क्या तारीफ करूँ मैं, मैं तुम्हार पास आनी वाला था, रात को एक मर्डर हुआ और मुझे कहा गया है कि ये इन्वाल्ड है, इस केस को DGP हैंडल कर रहे हैं GK, अगर मैटर बाहर आया, तो मेरा करियर और इसके फीचर की वाट लग जाएगी, अरे पैसे फेको तो अच्छे से अच्छी मिल जाती है, फिर रोड पे हैवानियत क्यों करना, कैस ना उसको बना है भाई हमने, एक छोटी सी रिकोस्ट मेरी, फिर से पागलों वाली बात मत करना, अपने छोटे भाई को ज़रा कंट्रोल में रखो ना यार, जवान लड़कों को कोई घर में कायद करके रख सकता है क्या, बाहर जाकर रेप करना, मर्डर करना उनका शोक है भाई, कल तुमने क्या-क्या गुल खिलाए थे, वो ज़रा ज़ाक कर देखोगे तो पता चलेगा, आज हम पर इल्जामों के बम फोड रहे हो, तुम्हें कुरसी दिलाने के लिए हमें दल्ला बनना पड़ा था, फोन, फोन का है मैं, राचा, पहले बताओ, इनमें से तुम्हारा जूटा गिलास कौन सा है, मैं कौन था, तुम्हारी जेब का एक खोड़ा सी कहा है न, इस तरह के बैड रेपटिशन वाले ही, एक अच्छे पॉलिटिशन बनते हैं, तुम अजर भाई, पावर वाले को कभी टरना नहीं चाहिए दस मिनिट बात करूँगी, तो तुम मुझे जाने दोगे न, तो बोलो दीदी मान गई, जीजा मान गई, अगर तुम भी मान जाओ, तो हम चट मंगनी पट ब्याहा कर सकते हैं तुम्हारी बाते सुनकर दिल करता है, तुम्हारा चेहरा नोच कर कववों को खिला दू पता है, जब तुम गुस्से में बात करती हो, तुम्हारी खूबसूरती डबल हो जाती है गो टो हेल, यह क्या बात हुई, मैं कुल्ली बात कर रहा हूँ, और कुल्ली कीजिए, यह तो लड़कियों की आदत है, नकरे दिखाएगे, थोड़ा सा ही तरह एगी सच सुनो, मैं किसी और से प्यार करती हूँ बाबी, कौन है वो, मैं नहीं बदाउँगी चुपचा बता दो, डूणड़ा तो भारी पड़ेगा सुनामी स्टार सुभाश पहली मुलकात प्रेस मीट में हुई थी, धीरे धीरे बातचीत होती रही, फिर उसके बाद मेरे दिल में बस गए, ओके? बायो डिटा बताईए दूबी जी यह पहले एनाराई था, कॉमेडियन दिखता है बोलके फिल्मों में चांस मिल गया, चांस देने वाले ने ही बात भी इसके एक्टिंग देके आद महत्या कर ली यह जुनामी स्टार हमें मिलेंगे कहा? स्टार्ट कैबरा, आक्शन! स्टार्ट कैबरा, यह यह है यह दूल है आक्शन है सब कुछ है, लेकिन रोमैंस क्यों नहीं है? रोमेंस पर्सों को शेडल में था सर प्लैन पूरा फ्लाप हो गया सिर्फ आपकी पेट की वज़े से मेरे पेट से किसी को तकलीव नहीं होगा मैं पूरी मेडिसीन ले रहा हूं डिरेक्टर हो डिरेक्टर से फॉलो करो आदे तिने रितिक को दिलवाया मैशने इम्रान को दि अब मेरी फिल्म का नाम धनिया रखा इसलिए वह बिक नहीं रही तो मेरी धनिया क्यूं नहीं फिल्म बेचना आता नहीं और रिलजाम लगाते हो मुझसे क्यों मिलने आयो सर वो कल रात को मैं ABC फिल्म देख रहा था उस देवता से अच्छा तो मैं नाच लेता कुछ भी कहा सर आप तो उनके जूते के दूल भी नहीं है वो सर आपको डांस से डर लगता है मेरी एक दोस्त ऐसा सोचती है इसके एक्स्प्रेशन से तुम्हारे एक्स्प्रानेशन मैच नहीं कर रहे पैकाप अरे सुरिये सर उसकी फोटो तो देखिये ना कौन है ये पारो मैं इस दड़की से प्यार करता हूँ मुझसे पीछा छुडाने के लिए इसने कहिए आप से प्यार करती है आप सचाई बता दीजिए मुझे इत्मिनान हो जाएगा हां था यह मौका क्यों छोड़ूं मेरी गर्फरेंट से तुम क्यों प्यार कर रहे हो मिस्टर जानकारी के लिए बता दो तुम पर चाहिल्ड मॉलिस्टेशन के दावा ठोक सकते सुनो तुफान से लड़ने के लिए हमेशा तयार सुनामी स्टार सुभाश वो पारो मेरी है समझगे क्या टाकट एक यूथ हीरो के साथ आप बहुत बेरेमी से डिल कर रहे हैं सर इसे फुलाओ यूथ हीरो हो ना ब्रीच साथ नहीं देरी आप हम आपस में क्यू लड़ रहे हैं बड़े भाई उस लड़की को यह बुला लीजे दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा विश्वी हैपी बढ़ने सर वो मनहुस दीन आज है क्या वो तो कला के चला भी है मैं एक दिन पीछे चाल रहा हूं बहुत बुरा किया कौन है वो कौन है जो मेरी चुटकी से प्यार करता है ग्रीन शेट वाला बुढ़ा हूं यह बुठे खूसट एक टांग कबर में और दूसरा केले के चलके पर फिर भी जबाने फूट रहा हूं अच्छा तो आप है मैं आपको बहुत पसंद करती हूं सर जब भी आप अमने हाथ पला कर I love you कहते हैं मैं पागल हो जाती हूं उधर एक्टिंग की इधर वेटिंग कर रहा हूं जिसका इंतजार था वो आचुकी है मैटर बता देंगी तो हम एफायर करें आप डैलोग देने का टाइमिंग होता है और राइमिंग होता है यह मुझे भसाना चाहता है लेकिन यह जानता नहीं कि यह दिल तुझे दिलो चाहता है पुलिस से घबरा कर तुम हमारा प्यार साक्रफाइस कर दोगे सुभाश i love you i just love you सब्सक्राइब करें लिए ये परफेक्ट है समझे की नहीं पैकप नमस्ते साब अरे रुको मेरी बात तो सुनों उन्होंने सचाई बता दी अब तुम भी सच कह दो सच बताओं I hate you I hate your character I hate your attitude मैं एक इमानदार जॉर्नलिस्ट हूँ और corrupt police officers के साथ बात नहीं करती इसलिए अच्छा होगा कि मेरा पीछा करना छोड़ दो तुम जानते हो हाली में इस शहर में एक software engineer का murder हुआ है जहां murder हुआ वहाँ एक गाड़ी का number plate मिला है वो number plate तुम्हारे भाई और इस घर के नाम registered है सो तुम दोनों को police station चलना होगा क्या हो अब रावनी भॉंक क्यों रहो बड़ों के सामने भॉंकमा नहीं चाहिए पता नहीं है क्या तुम्हें काफी वफादार लग रहा है चार दिन हड़ी डाल कर पुछकारेंगे तो ये भी अपने आप line पर आजाएगा जी के जी कार चोरी होने की कंप्लेंट दी थी ना चोरों ने तो गाड़ी का बुरा हाल कर दिये और जब मुझे वो गाड़ी मिली नंबर प्लेट मिसिंग थी अरे नंबर प्लेट तो डीजी पे साम ले आए है ऐसा क्या दिखाओ दो क्या ये वही है एपी नाइन जेट फोर सेवन थी सेवन अरे ये तो वही है जी के जी ये तो मिल गया मेरा पेमेंट स्टेटमेंट दे कर गाड़ी कबजे में लीजिए मुझे पुलिस टेशन ले जाने वाले थे जब भी पुलिस वालों को अपने आस पास देखता हूं तो मेरा खून खौलने रगता है तुम फिर से जरी आए हेट पुलिस ये तो बस एक सैंपल है सर आगे-आगे देखिये होता है क्या है कैसे हो अंकल बड़े साब बहुत अपसेट लग रहे हैं तुमने गलती कुछ ऐसी की है कुछ भी कहते हैं आप अगर मैं गलती करता तो मुझे ऐसे ही छोड़ते थे गलती वो थी जिससे इनकी बीवी बच्चे इनकी लाप परवाही की वज़ए से मौत के मूँ में गाए जानते हो ये लोग कौन है स्कैम करने वाले पॉलिटीशन्स या क्राइम करने वाले क्रिमिनल्स नहीं देश के लिए अपनी जान कुर्बान करने वाले मोस्ट रेस्पेक्टेबल पुलिस आफिसर्स है पांच हजार रुपए में बिगने वाली रिश्वत खोर पुलिस दस हजार रुपए में केस बंद करने वाली बिकव पुलिस गली गली में मिलेगी लेकिन ये जानने के बाद कि हम मौत के मूँ में जा रहे हैं डिपार्टमेंट पर अपनी जानने ज़ार करने वाले पुलिस सेकड़ों में एक ही होते है हम जैसे इनसान हर दिन, हर घंटे, हर पल शान से जी कर शहीद होते है हर पुलिस वाले का नाम एक बुलेट पर लिखा होता है जिस से माँ, बाप, भाई, बहन, बीवी, बच्चे और खानदान में किसी भी इंसान की जान जा सकती है लेकिन उन्हें पीछे धकैल कर खुद के सीने पर गोली खाते है करतवे के लिए अपनी जान गमाने वाला होता है सक्चा पुलिस आफिस है अपनी ड्यूटी शुरू करने से पहले मैं हर रोज यहां आकर फोटो उसको इसलिए देखता हूँ क्योंकि मुझे इन पुलिस वालों पर गर्व है तुमने क्या कहा था? मेरी लापरवाही की वज़े से मैंने अपनों को खो दिया हाँ सही वक्त पर में तुम्हारी मा के पास नहीं पहुच पाया क्योंकि उस दिन मुझे बहुत सारी मा और बच्चों को बचाना था तुम्हारे साथ नाइंसाफी हुई लेकिन उधर सैकुणों लोगों को इंसाफ मिला और अपनी जान की बाजी लगाकर आमन और शान्ती को कायम रखूंगा इसे शपर लेने वाले हर पुलिस वाले के लिए तुम मुझे नाराज हो इसलिए जीके का सपोर्ट कर रहे हो ये जो मर्डर केस है जानते हो किसका केस है उस रड़की को तुम भी अच्छी तरह जानते हो इस बच्ची को जानते हो किसने मारा कितनी बेदर्दी से मारा शपर शपर जानते है और दुटो शपर जो मुझे पूदो शपर जो जानते है जरोड़क कहाँ गारी शीवरानौ शीवरानौ कुछ बोलो कुछ बोलो कुछ बोलो अची वो हमारे हाथ से निकल गई यार अची अची मेरे मुड के वाट लगा ने तो ने मुझे यही सजा मिलनी चाहिए तोड़ता ने इसको हॉा तोड़ता ने झाल जो झाल झाल मां यह चोटी पर बहुत अच्छा लगेगा ना तुझे कैसे पता कि छोटी ही पैदा होगी मैंने मनत जो मांगी है होश में आते ही श्रिवनी के पिता ने मुझे सारी बाते मताई तम मुझे सच्चाई का पता चला श्रिवनी के साथ जो हाथसा हुआ वो सरे आम सडक पर हुआ आखिर उस बेचारी की गलती क्या थी किसी मजबूर की इज़त को बचाते हुए वो मासूम बली चड़ा दी के वो जी के अपने पावर के दम पर अपने छोटे भाई को बचाना चाहता है क्या उस शैतान को माफ कर दिया थै तुम मुझे अपना पिता मानो या ना मानो कोई बात नहीं लेकिन उस मासूम बच्ची को इंसाफ मिलना चाहिए या नहीं ये तुम है डिसाइड करना होगा गूड इवनिंग एवरीबरी ये केस सॉफ्टवेर इंजीनियर के मर्डर का नहीं है श्रिवनी नाम की बच्ची का केस है उसकी मौत के पीछे पावफुल लोगों का हाथ है प्रिशर चाहे जितना है मैं किसी को नहीं बख्षूंगा सब को सजा दिलवा कर रहूंगा इस केस को हमारे डिपार्टमेंट ने एक चैलेंज के रूप में लिया है और अगर मेडिया वालों का सपोर्ट रहा तो श्रिवनी के पिता के कंप्लेंट के मताबिक मैं एक्शन जरूर लूँगा और जल्दी ही ये केस क्लोज करुआ सर मेरी सार खत्र में है शरकान लेस्ट मूँव सार बचा लीजे सार सार ये लोग मुझे मार डालेंगे बचा लीजे सार है तुझे क्या लगता है ये तेरी जान बचाएगा ये असली पोलिस वाला है एक बार इससे नोट दिखाऊ ना चुप चाप लेके पतली गली पकड़ेगा तेले उठा और निकल यांसे किया हमारा कुछ नहीं बिखाड़ेगा जा उस बोड़े को घसीट के ला किया है यह थे पिकाल याना जुदी हो प्रॉब है ठने हैं ठन्हाल पड़्ट शwynज करो फडिद है झाल्ट tenë है और कि अर म्याइब जशका है क्षेश्ट लोगत य है तो रीज़ जढ डाँ और कि коे जुख रहीं प्लेश्ड इस दो हाइ! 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 एसीपी हमें बाट डालेगा भाई? भाई! एसीपी कल्यान! ओ! बदले-बदले, सुर्फ! सिंसियर ओफिसर का कीड़ा जाग क्या है? वो कीड़ा तो मेरे अंदर बज़पन से ही था! पुलीस की सिंसियरिटी से मुझरिम का कितना नुकसान होता है, वो तुझे जल्द पता चल जाएगा, बलडी फूल! ए! तेरा फरिष्टा भी मेरा कुछ नहीं विगाड सकता! मैं वो हाइवे का रोड नहीं जो तेरी स्पीड बढ़ने देगा! घाट का रास्ता हूँ! स्पीड बढ़ाई तो खाई में गिरेगा! ए! तो मुझे जानता नहीं है! बेव! मेरा बायो डेटा सुनेगा तो रॉंगते खड़े हो जाएंगे! तेरा और तेरे भाई के जिंदगी का आज आखरी खुशी का दिन है! इसलिए अगर कोई आखरी ख्वाहिश हो तो उसे आज ही पूरी कर लो! तेरे भाई को बचाने के लिए अब चाहे तुम मीडिया के पास जा धरना कर रास्ता रोको कर जो चाहे कर ले कुछ हासिल नहीं होगा! पुलीस की हैसियत क्या होती है ये तु नहीं जानता! मैं तेरी जिन्दगी का सबसे बुरा सपना बनूंगा! दे वार बिगेंज! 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 बोलो दूबेजी! वो जीके के गुंडों को छुडाने के लिए बेल ओडर लाए हैं सिर्ग! कितना इंतदार करवाएगा? सर, बेल पेपर्स! बेल तरीके से मांगनी चाहिए! दूबेजी! सर, रिया कीजे उन्हें! आजाओ, आजाओ! यह क्या हो रहा है सर? बेल मिलते ही तुम्हारे आदमियों ने हमारी लेडी कॉंस्टिबल्स से बत्तमीजी की! तुम हमें फसा रहा है? यह क्या है सर? बेल ओडर मिलने के बाद भी उन्हें नहीं छोड़ा आपने! यह लेजे पेपर और उन्हें छोड़ दीजे! ओके! दूबेजी! यह सर! जैल! अरे सर! यह सब क्या हो रहा है? बेल मिलने के बाद तुमने एसा है और हवालदारों पर जान लिवा हमला देंगे! तुम हमें फसा रहे हो? एसीपी! तु अंदर सब को बुला के फसा रहा इसलिए! तेरे हर सवाल का जवा हम भार से ही देंगे! कमान गाइज! अटेक्शन! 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 तरद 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 दा! अटेक्शन! अरे… ये बॉम है रहे! अरे मालो मैर! अरे पागल हो गया के तू! अरे पागल नहीं रहे! ये पिंड मैं रखता हूँ! ये बॉम तो रहे! अए एसीपी! ये क्या कर रहा है? बेल मिलने के बाद हमारे पुलीस स्टेशन पर हमला कर रहे हो तुम हमें भासटाए हो हेलो, होम मिनिस्टर लाइन पर हैं सर चाहे होम मिनिस्टर हो, सी एम हो, मैटर एक ही है जो अपने चेले चपाटे चम्चो को बचाना चाहता है वो अपना पैन कार्ड, राशन कार्ड, आधार कार्ड लेकर पंधरा मिनिट में यहां हाजिर हो जाए तब ही रिहा करूँगा इनको उससे एक भी मिनिट स्यादा लिया तो इनकी मैट पे आ जाना यह तो ऐसे बात करा है जैसे मैं होम मिनिस्टर नहीं कहीं का वाच्मैन हूँ जीके दूबे जी, जीके ने आज तक पुली स्टेशन में कदम नहीं रखा जी हाज देखो कैसे अगले पंधरा मिनिट में यहां भागते हुए आता बलाई इसी में कि पुली स्टेशन में कदम रख लो राजा नहीं तो फंस जाएंगे नमस्ते होम मिनिस्टर साहब नमस्ते प्यारे राशन कार्ड, आदार कार्ड, पैन कार्ड और सारे सबूत लाया हूँ मेरे बंदों को छोड़ जल्दि कर फर्स टाइम पुली स्टेशन आये हो, खातरदार ही होनी चाहिए, कौफी, टी कौफी टी कौन पीता है, हम तो यहाँ आगे, यही बहुत बड़ी बात है, थंड़ा एक कौटर बात में दिखेंगे है ना जी के, इजब अफजाई बहुत हो गई है, अब जरा उनको छोड़ भी दो, उन सब को छोड़ दो, ठीक है सर, हम बाहर ने आएंगे सर, साब साइन करेंगे, उसके बाद यह सेल्यूट बानेंगे, फिर डंडे जूते शुरू हो जाएंगे, हमें बाहर ने आना सर, यह तेरे बाब के जीन्स की प्राब्लम है, मेरे छोटे भाई और उसके फ्रेंड्स ने गुंगी लड़की को माई डाला, उसे कोट में प्रूफ करने के लिए तुम्हें सबूत पेश करने होगे, गवाह पेश करने होंगे, लंबा चोड़ा प्रोसेस, इसी बीच मैं अप पुलिस वाले हमें सलूट मार कर सलामी देते हैं, पुलिटिशन यानि लीडर, उनका हर अलफास, तुम्हारे लिए एक हुक्म है, पुलिटिशन यानि मजिशिन, माया, माया रज्टे हम, और सुनो, इसे यहां से कहीं मत भेजो, इसे यहीं रहने तो, हम खेल खेलेंगे इ है सिपी, तुझे एक हफ्ते की महलत देता हूँ, अगर दम है तो, मेरे छोटे को अंदर करके दिखा, वान वीक, ट्राइ करके देते हैं वान वीक थोड़ा ज्यादा हो जाएगा, तीन दिन ही काफी है ठीक है, आज तक तुने मुझ जैसे बरदाश्ट करने वाले आफिसर का सामना किया होगा, अब सामना कर मेरे बेटे का गुड जॉब, तैंक यू सर दीदी, मेरे होने वाले पती का ओफिस यही है हाँ, अचानक तुझ में ये बदलाव अच्छे अच्छों को बदल लेती है मावब अहाँ, फिर चल इस केस में सिर्फ एकी गवा हमारे पास है, सौफ़वेर इंजीनिर वो लड़की इस हादसे से घबराकर ये शेहर छोड़कर चली गई है सर पता लगाने की कोशिश करो का रहती है वो At any cost, we have to trace her ऐसी कोई बात नहीं है लडड़ू तो मैं आज नहीं तो कल लेकर आऊंगा मेंन बात है कि प्रमोशन हो जाना चाहिए आप तो बहुत अच्छे इंसान है ये अंदर फैन क्यों चालू है आपका ध्यान कहा है अंदर फैन चालू है जाकर फैन बंद कर दीजिए एलेक्ट्रिक बिल बढ़ रहा है चलिए मैं चलिए चलिए आप बहुत तरक्वी करेंगे आपकी दया से आईये नमस्ते सर कौन है मामा जी नहीं है बिजी भी तो नहीं है चोटी बहन के सिलसले में एसी पी से कुछ बात करना चाहती हूं इनकी चोटी बहन को पुलिस वाले से प्यार हो गया लेकिन और पुलिस वाला इन्हें टाइम नहीं दे रहा है इसलिए यह सर के पास कंप्लेंट करने आई है यह सर बिलकुल सच कर रहे है आपको समझ अकल बूधी कुछ है कि नहीं कहीं भी किसी भी वक्त अपनी भेन को लेकर आजाती है बड़े साप के सामने फच जाते तो क्या होता अंचली इसलिए सॉरी तुम्हारे कहने और करने में बहुत फर्क है तुम्हें मैं आज समझ पाई हूँ श्रीवनी को इंसाफ दिलाने के लिए तुम उसके लिए फाइट कर रहे हूँ यह सोचकर मुझे बहुत प्राउट फील हो रहा है तुम्हारे लिए कोई भी हेल्प चाहिए होगी तो आम रेड़ी रिपोर्टर की तरह नहीं एक लाइफ पार्टन की तरह हालो हालो सुना है बाप बेटे दुनों मिलकर बहुत मेहनत कर रहे हो तुम दोनों की स्पीड को ब्रेक लगाने के लिए ब्रेकिंग यूज देता हूँ जल्दी से अपना टीवी आउन करो श डे वन शॉक वार्टात वाली जगह पे हैं में ये सारी चीज़े मिल ली है तु मेरे भाई को लॉक अप में बंद करवाने वाई लेकिन अब तुई उससे सलूट मारेगा अरे सीपी फिर से अपना टीवी आउन कर सारे पार्टी कारेकरता उन्हें MPGK के छोटे भाई को य MPK के सहयोगी और पार्टी के नेताउने उन्हें इस बात की बढ़ाई धी है On the way to the Parliament Day 2, Shock No. 2 सुनो शिकान, सभी पुली स्टेशन में इंफर्मेशन भेज़ दो, उस मेडम का जल्द से जल्द पता लगाना है सीनू, अपने साप को देखो, तीन दिन में अरस्ट करने का बोल कर आराम से लस्सी पी रहा है सर, वो लड़की कौन थी उसका पता चल गया है गुड, सुनो काशी तुम हाई सिक्यूर्टी लेकर इमेड़ेटली उसे यहां पर लेकर आओ गोविन्दा, गोविन्दा आपकी वो मैडम तिरुपती में छिपी थी ना, डीजीपी साथ तुमारे ओफिसर्स वहाँ पहुचे, उससे पहले इंडिगो फ्लाइट पकड़के हमारे लोगों ने उससे कबजे में ले लिए इस केस की आई विटनेस वाली लड़की की आदे घंटे में मेरे छोटे भाई के साथ शादी करवा दूँगा फिर वो कभी गवाही नहीं देगी अरे वे एसेपी, कुछ तो बोलो तुमारी आवाज सुनने के लिए बेताब हूँ सुन्बे जीके, इंडिगो फ्लाइट चल इसी बहाने तेरे दस चमचे फ्लाइट में घूम के तो आए बट टोटल वेड़ वो लड़की मर्डर के वक्त मौकाई वारदात पर थी ही नहीं इस केस में वो एक प्राइमरी विटनेस थी में विटनेस नहीं वो इनसान जो तेरे भाई का डेथ वारेंट साइन करेगा केस का में विटनेस मेरी हिफाज़त में पुलिस ने इस केस के एहम गवा को अपनी कस्टडी में ले लिया है वो कौन है देखते हैं वारदात वाली जगह पेह में ये सारी चीजे मिली है काव्या को जीके के भाई और उसके दोस्तों ने मारा ये मैंने अपनी आखों से देखा है सर कि अपनी पाई लेकिन एसी पिजर ने मेरी हिर्मत बढ़ाई इसलिए आज मैं बोल पा रही हूं उन शैतानों ने उसे जिन्दा जला दिया मालेक आप इस मुसीवत से कैसे बचोगे उसकी गवाई से आपको छोटा भाई फंस गया अब विटनेस को आप इतनी जल्दी कहां से ढूनेंगे और एक बात आपका भाई टीवी पे हीरो जैसा लग रहा है और वो हीरोईन हाँ तेरा भाई इस वक पार्लिमेंट की ओर नहीं जा रहा there's a diversion on the way to central jail तेरी तीन दिनों की महुलत में एक घंटा बाकी है आने वाले साठ मिंटों में इस शहर से तेरा सामराज तबाह कर दूँगा get ready यहां तो लॉक है सर वसीं ओल्ड सिटी का शेर क्या रहे बहुत होश्यारी दिखा रहा आजकल शहर में मेरे दोस्त के बेटे को अरेस्ट करने की हिम्मत है तुझ में अगर है तो दस मिनट में पुरानी बाश्याब बस्ती में आकर अपनी हिम्मत दिखा आकर दिखा अपनी मर्दानगी अटिखा अपनी में आकर दोस्त करिंदे आए आए अगर दोस्ति बत्खा आए अड़ चुप अपनूट लुट अब अब अजया अब और अब लुटे जो अब इस अब अब और अब झाल आये! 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 सुर्च सुर्च सुर्च! कोई कोना मत छोड़ना! FCC! मुस्से बास कर? मार क्यों रहा है? मुस्से बास कर? दूएट फास्ट सर मेरा बेटा यह मेरा इलाका है तू यहां से जिन्दा बचकर नहीं जा सकता हूं बरॉस साले को मेरे भेट दे़ता मेरे वहां आताए एजिय는지 क Keller उखथियू मुल्लाह उखज्डपान, that of all Обяз City भुषिय्स लखखे आयाद लुषियू वसीम भाई, कुरान पवित्र ग्रंथ है, इन आयतों का मतलब समझते हो तुम, गुन्हेगार को बचाने वाला उससे बड़ा गुन्हेगार होता है, गुना का साथ देने वाले को अल्ला माफ नहीं करता, शाबाश बेटा, माली, सामने वाला पूछ रहा है, कि पैसे की बात कर रहा है, अरे तु क्यों टेंशन ले रहा है, हमारे मिनिस्टर है न सेंटर में, भूल गया, पुलिस वालों को कैसे मार-मार के, मार-मार के यहां से भगाया है, इस एसीप को भी देख लेंगे, बड़गाय रहा है, बड़क को भी दो है, ज म spark को अंग्योसर बड्योसर भी मेंगे, फमक्स रि 시ers का लिगनते वर क्यार का बड़क को राव तु को अवे बडेंगे, घाहाँ प्रुटी पानी ठाटनी अगे ऑाटनी अऊज़ी है भॉपलिए अग्पंबलगी अगे, होगे, हो इंग buyerstype नहाँ पर पाना थाली यह! झालोबीत अगे एपन्ट के बाज़ा है अब इसमय अबी बंड हो जाएगा अबेश्चारिकार्टी घोली निस्टी करना और तो हुआ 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 अ का इसलें है जान झाल एड़ा एंपने हैं आप्षाएब्ग लिए बाखएब्गार जाल एंपने पिता लिए प्रविफटर लिएज़ार थे पितार एंपने हैं तेरी ये चुर्षात इसलिए उन्होंने काउंटर फाइरिंग की अचा यहां गलत आद्मी से पंगा लेने आये थे हम लोग नॉन बेलेबल वोर्ट यहां सिटी के टॉप मोस्ट डॉक्टर्स हैं मताईए डॉक्टर्स यह बच्चा अपने आरोपो को बरदास्त नहीं कर पाया इसलिए इसका ब्लड प्रेशर बढ़ गया जिससे इसके ब्रेन में इंटर्नल सेरिब्रल हेम रेज हो गया अब इसकी बॉड़ी जिन्दा लाश हो चुकी है ट्रीटमेंट के लिए इन्हें अमेरिका ले जाना ज़रूरी है इसलिए कोट से पर्मीशन भी लेकर आया हूँ चाहे तो देख भी सकते हैं इवनिंग फाइव अक्लॉक फ्लाइट एमिरेट्स दूबे जी पेट्रोल क्यों डाल रहा उस पर घबरा क्यों रहा है जी के आयुरुवेद एक्सपर्ट हूँ वेर साइन्स फेल्स आयुरुवेदा वर्क्स बेटर क्या कहते हो डॉक्तर आपने सही कहा मैच बॉक्स होगा विया डॉक्टर्स लाइटर रखते हैं हुम् हुम् अरे एह नानू सर आपका आइडे काम कर गया सर लाइटर की आवसे इसके हाथ हिल रहे हैं देखते जाओ दूबे जी पूरी बॉड़ी उटके दॉड़ने लगेगी भया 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 पुशाओ पाली लाओ पाली लाओ सिपी जोड़ा नहीं बॉर मार इस दिन जंगल में ट्रेलर दिखाया था लेकिन आज तो जीका को पूरी फिल्म दिखा रहा है जी पीजी मुझे याद कर रहा है क्या हुआ बच्चे काम हो गया क्या अभी आया गाउं से कब आये बताता हूं बाजू के घर में पाइनिस मिनिस्टर रहते हैं मेरे पुराने दोस्त हैं उन्होंने बुलाय था तो आये था हमारी मोहर तेरे घर पर लगाई है पुलीस मतलब डर जो इसकी आँखों में दिख रहा है पुलीस मतलब गुरूर जो मेरी रगों में बहता है उस मासूम लड़की की जान लेने वाले इस कुटे को उसकी कबर तक पहुँचा कर ही चैन की सास लूँगा वो करर किये हुए वक्त पर ही तेरे भाई को पुलीस टेशन ले जाओंगा चाहे तु पैसों का सहारा ले अपने चम्चों का सहारा ले भगवान के आगे हाद जोड़ घुटने टेक और भीक मांग वो तेरी मदद करे तब ही इसे सजा होकर रहेगी तुझ में हिम्मत है तो तेरे भाई को सलाखों से बाहर निकाल के दिखा जी के मामुली इंसान के खून में भी चिंगारी होती और जो ये वर्दी पहनते हैं उनमें ज्वाला मुखी ये क्या सर अचानक इतनी बड़ी पार्टी क्यों रखिया पुलिस की पावर क्या होती है जी के को मेरे बेटे ने दिखाया है तो सलेबरेशन तो होना ही चाहिए दिस इस फॉर माई सण जानू ये सच्वा पुलिस की पार्टी है यूनिफर्म में अगर किसी ने मुझे पैचान लिया तो तो क्या हुआ सबको लगेगा थाने से डिरेक्ट आ रहे हैं क्या सर थाने से डिरेक्ट आ रहे हो आपने देखा अब चलो सर जी ये यहां क्या कर रहे है बहुत मेहनद से साड़ी पहनी है इसक्यूज मी सर यू टीवी रपोर्टा ओ श्रीवनी केस में मैं इनकी हेल्प कर रही हूं गुड तुम्हारा सपोर्ट इसे बहुत काम आया वाइफ और हस्बंड बन जाएंगे फिर और भी सपोर्ट करोंगी इसक्यूज मी यह कौन मेरे पती है यहां कोई सीरियल का प्रोडूसर भी आया है क्या वह उनका साइड बिजनिस है सर यह प्रोफेशनल है यह जूट है पुलिस वाला है क्या यह सच पुच के पुलिस है यह पूलिस में है तो हमारे पास कंप्रेन लिखाने क्यों आई थी वह इनके कहने पर इस एनक्स जोन का नाम बदा रहा है कंफ्यूज है सेर इस्ट जोन गया है अरे क्या मेरी तरफ देख रहे हो अरे तुमने शादी किए ना तो तुम बताओ ना डीज़िपी एस्ट जोन का डीज़िपी तो मैं हूं अरे बाइब मेरा ट्रांसफर का वुआ पालटी में हो ना पालटी में हो जाओ आपे संबर बट लेकिन जब तुझे बेटा बुगारूँगा तो मुझे बहुत फखर होगा I'm sorry बेटा नहीं पापा आपकी और आपके वर्दी की एहमियत को अब मैं समझ गया हूँ मालिक शेर का निशान चब गया है मैं उतना हिसे निकालकर सिमेंट भर देता हूँ क्योंकि अगर मैंने वहाँ बॉल पेपर लगाया और लाइट अन किया तो और ज्यादा चमकेगा और आप जलोगे देख पूरी पब्लिक हमें सुन रही है शोर सुनाई दे रहे हैं उन्हें सचाई ना पता है सचाई सबको पता है कब तक चुपाएंगे मैं यह सोच रहा हूँ कि मैं अपने भाई को किस तरह से बचाऊंगा और तिल सिमेंट लगा दूंगा पेपर चुप का दूंगा यह ज़रूरी है अब क्या करें यूथ लीडर्स अलाखों के पीछे तो यूथ साइलेंट क्यों है हमारे जितने भी यूणियन लीडर्स है उनके आत में मशाल दे दो पूरा शहर चलना जाएंगा किसी तो मत सोड़ना दूबे जी माइडियर स्टूडेंट्स महरबानी करके रास्ता खाली कीजिए आपके सामने आपका भविष्य पड़ा जीके की बातों में आकर उसे बरबाद मत कीजिए तुम हमारे भविषे की चिंता क्यों कर रहे हो साब आधे गंटे के अंदर जीके के भाई को छोड़ो वरना पूरा शेहर तबा हो जाएगा जीके के भाई को नहीं चोड़ा तो मैं यहीं पर सुसेर कर लूँगा हम ज्याद्ती बरदाश्ट नहीं करेंगे पूलिस को बैक पूलिस को बैक पूलिस को बैक पूलिस को बैक पूलिस को डिया स metu हम इज़्दार लोग कोई गुणा नहीं किया हमने जवाब क्यों नहीं देते सर सिटिजन्स गल्ती करें तो गल्ती पुलीस की है स्टूडेंट्स गल्ती करें तो गल्ती टीचर्स की है जब बच्चे गल्ती करें तो गल्ती पेरेंस की हमारे बच्चे को आप चुप रहे हैं अच्छे संसकार दिये हैं उन्हें हमारे बच्चे गल्ति नहीं कर सकते बहुत बळुसा है बच्चों परे लाइफ देखिए जीके हमारा पिता है तो फिर मैं कौन हूँ जीके का भाई जब तक रिया नहीं होता तब तक कॉलेज नहीं, एग्जाम नहीं कुछ भी नहीं मैं मम्मी की कसम खाके कहता हूँ अगर जीके के भाई को एक खरोज भी आई तो हम परदास नहीं करेंगे यह क्या साब अपनी ड्यूटी भूलकर पिकनिक बनाने आये हो क्या है रखता है हमसे डरकर CRPF लेकर आये हैं जो आए हैं वो CRPF में MRPF हैं मादर्स रापिड प्रोटेक्शन पॉर्ट मादर्स मादर्स टेक पोजिशन कि अटाइक कि मादर्स दूबे जी चलिए क्यारम खेलते हैं माओं को अपना काम करने तो हम यह खेलते हैं एक्जाम कब हैं पाज़तारी को है Okay, tell me, what is the use of capacitor? Tell me, how does the processor work? What is induction? पड़ाई चुब करनी रही है आयो भड़ा जंडा उठाने तो हमेलेगा तिको हमरा नाम दुबारा है सिंक, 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 सिंक आप ऐसा क्यों कर रही हो माँ? सीरिल वाली माँव का लूग लेकर क्यों दरा रही हो माँ? आपको देखके मेरा दिल जोरो से धड़क रहा है माँ? मैं माँ भी मांगता हूं माँ? चाहो तो सजा दो माँ? मैं जानता हूं मैंने आपका दिल दुखा हैं माफ कर दो माफ कर दो नॉटन के अच्छे बिटा अगर आपकी माह होती तो आपकी बीजी तरह कुटाई करती है हाँ हाँ करेगा स्टाइश करेगा स्टाइश सर आप इन माहों को कब रुपे यह स्वच्छ भारत की तरह बच्चों का मन भी तो स्वच्छ हो जाए क्यों तक तक तुम लोगों में अखल नहीं आती सनाखों के पीछे ही रहो सर सब साफ हो गया थैंक्यू माजी हेलो लाइव टेली कास्ट कैसा लगा मिस्टर जी के तेरे पास अब भी दो दिन का वक्त है आल दे बेस्ट वो पलिस वाला शिकंजा कसता जा रहा है भाई क्वाल क्वाल मैं मालेक, फिर जूप के लाइन का लाइन है मालेक, फोटो आया, आप बोलो तुसे लाइक करूग्या, जीके के बुरे दिन शुरू हो गये, ये वैन उसके घर की ओट बढ़ रही है, अब ही मौका है, 801 की सर्विस से बचलो, निकल लो चुप चाप, नहीं गए तो, आउडियो प्ले करना ज़रा, इस शहर का वन मैं शो लोगों को पुलीस पर विश्वास दिला रही है, A.C.P. कल्यान, श्रिवानी को इंसाफ दिला कर A.C.P. कल्यान जनता की निज़मे हीरो बन गए है, अब हम प्लिस का पावर क्या है, वो दिखा दिया, जीके के उसने पसी ने छुड़ा दिये, जीके को इस्तिफा दे देन मालेक, मालेक, आप जादा दिन तक यहां नहीं रहोगे, इसलिए अच्छा है कि आप अपनी प्रोपटी मेरे नाम कर दो, आप ही सेफ रहोगे, तूरिस्ट वाला लाइन पे है, उस ACP ने वैसे ही मेरा जीना हराम कर रखा है, बची खुची का सर तू पूरी कर रहा है, हलो, तूरिस्ट वाले अंकल, मालिक कहीं नहीं जाना चाहते हैं, वो कह रहे हैं कि वो यहीं पे मरेगे, मैं नहीं मरूंगा, मरेगा तो वो ACP, और उसके साथ मरेगा उसका पूरा खान था, ठीक है, राजा, जी के राजा, आलात बहुत बिगड़ गया है, केस बहुत आगे नि मामू, मैं विश्वास गात करने वाला कुता हूँ, अरे, तेरे भाई ने, जब पुलिस वाले को मारा और वो दर्वाजे तकाए, तो मैंने तुझे समझाया था ना, कहा था कि उसे सौरी बोल दे, लेकिन तुने मेरी बात बिलकुल नहीं मानी, अब अपनी बात छुपान माली सुन, जामने वाले की विजय, गुरूर की हार, शैतान का नाश, भगवान जालिम को तब तक धील देता है, जहां तक उसकी हद होती है, फिर जब शिकंद्र कसता है, तो फिर उसका भगवान ही मालिक है, भगवान ही मालिक है उसका, तुपीता है तो चड़ती नहीं है तुने मुझे चड़ती है तुने मुझे विश्वास गाती का इसलिए ना समझ मर अपने घमंड में मर मैं तो चला बाई उस विटनेस गाट्रस मिल चुका है है मैं मेरी बात तो सुनो आज तुम्हारे डाड़ी से हमारी शादी की बात करके ही रहूंगी कुछ दिन और रुख जाओ ना नहीं रुकूंग हेलो अंकल आओ बेटी बिल्कुल सही समय पर आयो तुम्हें एक ब्रेकिंग न्यूज देनी थी क्या है अंकल मैंने अपने लिए एक बहु ढूंड ली है नाइस डिसिजिन वो कौन है अंकल हमारे काशी सर की बेटी ने ने मुझे नहीं पता था इनकी बेटी क्या करती है स भाई रगू क्या मेरा काशी सर के पैस गुमाना जरा अपनी बेटी की खुशी के लिए एक रिपोर्टर का दिल को चलने वाले कमिश्न काशी विश्वनात दुबेजी के मुताबिक ये गांजा का धंदा ड्रक्स माफिया यूमन ट्राफिकिंग लैंड ग्राबिंग और ब कि अग्यार के अग्यार कि माही तुम माही को फालो करो मैं इस तरफ जाता हूं कुछ, कुछ! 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 माही, आई ओके? गल्फरेंड मिल गई ये सोच कर ज्यादा खुश मत हो ये बता दूँ के तुझे कवरेज एरिया से बाहर क्यों भेजा है मैंने इस केस का तेरा वो प्राइम आई विटनेस और सपोर्ट करने वाला तेरा बाब उन दोनों को मार दूँगा नाई ए टाइम वेस्ट मत कार हमारे भी इस फास्ट लब बहुत स्याता है आजा आज़ा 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 अरे लगता तेरो ड़ाड यहां आ गया आके उसकी बाड़ी ले जाए सेर्फ झार सेर्फ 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 प्र मलत मत दूबे, पापा का फोन नहीं लग रहा, उनका मोबाइल ट्रेस करो और मुझे बताओ जूबे, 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 जूबे थो जगाँ नहाँ उस वाँ उस नाँ है। मैंनि नहाँ टाँ है। झाहाँ तो व्टाँ है लाँ है साँ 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 सिंसियर पुलिस वाले या तो सस्पेंड होते हैं या बेमौत मरते हैं अब तू ही बता तेरे बेटे के साथ क्या किया जाएं हरे बेवकूफ मेरा बेटा मुझसे दस गुना ज्यादा लाइन आर्डर फालो करता है अभी तुझ चाहे मुझे मार दे लेकिन वो आएगा और तुझे जहन्नम पहुंचाएगा फिर ये तेरे बाप का सामराच्च खत्म हो जाएगा पापा पापा जानते हो ये लोग कौन है स्कैम करने वाले पॉलिटीशन्स या क्राइम करने वाले क्रिमिनल्स नहीं देश के लिए अपनी जान कुर्बान करने वाले मोस्ट रेस्पेक्टबल पुलिस आफिसर्स है पाँच हजार रुपए में बिगने वाली रिश्वत खोर पुलिस दस हजार रुपए में केस बंद करने वाली बिकव पुलिस गली गली में मिलेगी लेकिन ये जानने के बाद के हम मौत के मूँ में जा रहे हैं डिपार्टमेंट पर अपनी जानने जाओर करने वाले पुलिस सेकड़ों में एक ही होते हैं हम जैसे इनसान हर दिन हर घंटे हर पल शान से जी कर शहीद होते हैं हर पुलिस वाले का नाम एक बुलेट पर लिखा होता है जिससे माँ, बाप, भाई, बहन, बीवी, बच्चे और खांदान में किसी भी इंसान की जान जा सकती है लेकिन उन्हें पीछे धकैल कर खुद के सीने पर गोली खाते है करतवे के लिए अपनी जान गमाने वाला होता है, सक्चा पुलिस आफिस है अपनी ड्यूटी शुरू करने से पहले मैं हर रोज यहां आकर फोटो उसको इसलिए देखता हूँ क्योंकि मुझे इन पुलिस वालों पर गर्व है तुमने क्या कहा था, मेरी लापरवाही की वज़े से मैंने अपनों को खो दिया हाँ सही वक्त पर मैं तुम्हारी मा के पास नहीं पहुच पाया क्योंकि उस दिन मुझे बहुत सारी माँ और बच्चों को बचाना था तुम्हारे साथ नाइंसाफी हुई लेकिन उधर सैकुनों लोगों को इंसाफ मिला और अपनी जान की बाजी लगाकर आमन और शांती को कायम रखूंगा इसे शपर लेने वाले हर पुलिस वाले के लिए ड्यूटी इस फर्स्ट, फैमिली इस नेक्स्ट सब कहते हैं कि जीके को हमेशा होम मिनिस्स सपोर्ट करता है आप लोग तो चारा तरह घुमते हैं आपको तो इस बात की सचाई पूरी तेसे पता ही होगी ना डीजीपी के बारे में मैं एक ही बात कहूंगा चाहे कोही नूर हो या डीजीपी हो दोनों की चमक में कोई फर्क नहीं है जैहिन जीके और उसके फ्रेंज को बेल हुग गई है और वो जेल से रिया हो गया सुजान वी सिक्स्टीज श्रीवणी के केस में जो गुंड़े अंदर थे वो बेल पर रिलीज हो गया है अं अ हुदो दोबे टे ओंटाइम है न इस 트레이क पर ट्रेन कभी कबार late आती है लेकेन उस ट्रैक पर पैसेंजे ट्रेन राइट तेम पर आती है शिफ्त कर दो रेल गारी रेले गारी चुक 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 जुक जुकुक। सर पैसेंजरे ट्रेन इन्हें देकर हॉल्ट ले सकती है। आज लेकिन वहां से गुजरने आली ट्रेन कभी हाल्टी नहीं लेती। शिफ्ट। आपे ट्रेन नहीं हूं मौधार यह जबाट। टीवी आउन करने का टाइम हो गया जीके। आज सुभा ही, जीके का पार्टनर रविंद्र और उसका बेटा एक ट्रेन अक्सिडेंट में मारी गए वो दोनों ट्रेन की पट्री क्रॉस कर रहे थे, तभी एक तेजी से आती हुई ट्रेन ने उड़ा दिया ओनली त्री आर्स तू फिनिश उठाए दूबेजी, रख दैयार, तोनों को मारने के लिए दैयार, जर्टों को रहे को चलाए अंदर चलाए अंदर चलाए आपको चश्मदीत गवहां से मिला है, आईए एक्सिदेंट को अपने लाइब देखा क्या? आदे घंटे पहले ही देखा है क्या देखा? एक बुढ़ा और उसके बेटे को गाड़ी रोग कर ब्रैंडी पीते वे देखा है अरे बड़ी मानधारी से क्वाटर लेके घर पे जाके पीता हूं और ये तो हाइवे पे फुल बॉटल पी रहे है इसके बारे मैं और कुछ बोलना चाहते हूं अब लेक्ट डूंट ड्रिंक एंड्राइव यार तुवारे दो आदी दुज है इनका बैस फ्रहाईवर है भाई ट्राइव करते वो ना कैसे मरेंगे वो एसी बनेन हमारने के लिए इसाहु ना चकरशा तमन्य को देखना है तो आज़ाओ अरे खमें भी देखना है अरे अरे तमन्य दखेंगे अरें तमन्य अले भी एग है आप लोगों को चश्मतीत कवास ही मिलना है ना? आप तो में में अच्छा, तमन्ना का फैन, पबलिक, जड़क पे हुए हाथ से को, तमन्ना की पबलिसिटी स्टड्ड बानने हो, तेखो बुरे काम का बुरा नतीजा, इस पेनिंग यार, प्रम बॉटम आफ माइ हाथ, बेगिंग, तमन्ना का नाम बदना मत करो, शीज सो सिंसिटी यार, सीरिसली, प्यारे ही, जो सीरल किलिंग हो रही है, उसकी मिस्ट्री क्या है? पुलीस वालों की इस अक्शन से, पॉलिटीशन में घबराट शुरू हो गए, होगी ही ना, तुम खुल निकाल दिया, तुम सब लोग तो जनलिस्ट हो ना, तो फिर मिस्ट्री के वरकर की तरह मुझे पर क्यों तूट पड़े, मैं खचरा हूं क्या? दोनों मौदर्स देखकर लगता है कि ये पुलिस की साज़िश है, किसी की मौत कोई नों कोई बहाना लेकर आती है, मतल अगला टागेट मैं हूं ये मैं अच्छी तरह जानता हूं, श्रीवनी केस का हर एक गवा दुनिया छोड़कर परलोग सिधार गया है, इसलिए तेरी जगा तेरे एक चेले को तयार कर लेकर लेकर याद रहे, वो चेला तेरी तरह सिंसियर ना हो, कंप्रोमाइस का सवाल ही एक घंटे में मैं दिल्ली पहुचूंगा, वहां से मेरा कया हुआ पावर लेकर आउंगा और तुझे जिन्दा काड़ूंगा, लाइट कितने बज़े किया है, दस बज़े किया है, मालिक, एह, तुझे क्या लगता है, मुझे बातों में उलजा कर मेरा लोकेशन ट्रेस कर आलेगा, अरे, यह एरपोर्ट की जगह हम कहां आ गए, रूट गलत है, रूट गलत है, हम दोनों ने आपको बताया, अब भुखतो, कॉम्प्रमाइस का सवाल ही नहीं, तीरी सिक्योरिटी किसके जिम्मेदारी थी, उसे देखा था गया, चल, कोई नहीं, अभी देख ले, आई हेट पुलेट, तीरी सिक्योरिटी के लिए मेरे डिपार्टमेंट ने हमें एक बंपर आफर दिया था, सभी ओफिसर्स रेडी हो गया, लेकिन कोईंसिदेंटी लोट्री मेरी नहीं, मैं भी अपनी सेफटी अपने साथ रखता हूँ, मेरी एक बहुत ही बुरी आदत है, दुश्मन चाहे जितना भी बड़ा क्यों नहों उसका सामना करना है, आई टू आई, फेस टू फेस, चाहे उसके लिए मुझे जो कुछ भी करना पड़े, तेरे भाई की मौद तैय हो चुकी है, कि जो हुआ, एक पड़स, बाई星 कि ऑम के थेजियों चाहे टू पराईए औह सक्कारते हम थे दे देख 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 झाल, जोड पेश्सा आप पुछूपा、 छुछूपदी औरा, ग्ज? झाल, जो जोच करता है। झाल! कर दो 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 कर एए है, तुमको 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 ताशुभाष, तुम्हारी टेथ का विटनस हुम है, लेकिन में भारा का हूँ, अच्छा, तुम्हार जाओगा, सर एक बार इससे बुलवाइए, I love police, तब मुझे सुकुन मिलेगा, एक बार नहीं, बार बार बोलूँगा, I love police, I love police, but I hate criminals, officers ready, fire! आपको चश्मतित गवाँ से मिलना है ना, यह रहे, यहां आपने क्या देखा, इश, वो सुनामी स्टार आप है, इस शेहर को क्या हो गया है, चारों तरफ देखो तो, बस धुआ ही धुआ है, छोटी सी गल्ती की भारी मुल्य चुकानी पड़ती है, यह सब तो फिल्मों में शुरू में ही देखाते हैं, इससे बस कोपी करना आता है, समोश, कंटेंट कनेक्टिवीटी के लिए मैंने स्टार्ट किया था, टामेक्स लोकेशन टेम्टिंग हो रहा, इसलिए यहां आँ हूँ, जीके ने आड करने के लिए मुझे यहां पुलाया था, उन्होंने सिगर इसको पहलाओ यार, जहर-जहर होता है, देच में मत बलो, पर आप थोड़ी सुधरेंगे, न छोड़ेंगे, न छोड़ने देंगे, अलो, देखा की नहीं, यह वैन याद है, उश गरबड किया, तो येट नोट वन, तुम्हें उठा लेगा, और तुम्हें सुधर देगा आल-न फेसलेटी भी है, www.punchpunch.com, यहाँ वीडियो से ज्यादा आदियो पावरफुल है, अरधा, अरधा, शीट से जुरू हो गया, प्रॉन और क्राप प्रोडक्शन, मिसाइल, रेडी तो लॉंच, आक्शन, पुलिस मतलब पावर, पुलिस मतलब गरूर, पुलिस यानी डार, अरे, शॉर्ट ठीक से हो गया, अरधा फूल गया, तेंक्यू, तू ताली क्यों नहीं बजा रहा है, इस उमर में आप पुलिस नहीं लगते, यार, करो, मेरी उमर में रजनी जब रोबोट बन सकता है, तो सुभाश ये रोल क्यों नहीं कर सकता, आप उनके बराबर ह अप कहां पास गे हम लोग? 36 गार, देश भर, मैं इतने सारे मिनिस्टर हैं, न्लोग को मैं ही मिलता हूँ क्या? अब जल्दी से ऋपर फोन लगा और उन्हें बता कि मैं यहां फस गया हूँ, जल्दी आकर मुझे बचा थिक को फोन कर रहा है? हुम रिक्टर का लेका बच्चा, अरे उन्हें क्यों फोन लगा रहा, सीधे हाई कमान को फोन लगा, पोल में फिर से किड्नाइप हो गया हूँ, और इस बार एसी भी कल्यान को ना भेज़े, हेलो, कट एट,